दोस्तों YouTube channel को वेरीफाई करने के लिए बिल्कुल सही तरीके से आपको सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। दोस्तों क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद सर्च बार में सर्च कर देना है youtube.com और दोस्तों सर्च कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप youtube.com लिखकर सर्च करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से स्क्रीन दिखाई देगी। फिर दोस्तों आपको आपके चैनल का लोगो दिखाई देगा, जिसके ऊपर आपको थ्री डॉट दिख रही है। आपको थ्री डॉट के ऊपर क्लिक कर देना है। दोस्तों थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको डेस्कटॉप साइट पर टिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप डेस्कटॉप साइट पर टिक कर दोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से स्क्रीन दिखाई देगी, आप लोग देख पा रहे होगे। फिर दोस्तों आपको थ्री डॉट के नीचे आपके चैनल का लोगो दिखाई देगा, जिस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप अपने चैनल के लोगो पर क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके से एक छोटा सा पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें से आपको your channel पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप your channel पर क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके से स्क्रीन दिखाई देगी। यहाँ से आपको दोस्तों कस्टमाइज चैनल पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप कस्टमाइज चैनल पर क्लिक करोगे तो आपके सामने फिर से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों जब तक पेज ओपन हो रहा है तब तक प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक कर लीजिए। दोस्तों आप लोग देख सकते हो नया पेज ओपन हो गया है। फिर दोस्तों आपको बिल्कुल बॉटम में थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ। नीचे आपको एक सेटिंग का ऑप्शन दिखेगा, आपको दोस्तों इसी सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके से स्क्रीन दिखाई देगी। यहाँ से दोस्तों आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जिसमें से दोस्तों आपको चैनल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। चैनल पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। पहला ऑप्शन है बेसिक इन्फो, दूसरा ऑप्शन है एडवांस सेटिंग, तीसरा है फीचर एलिजिबिलिटी। दोस्तों आपको तीसरे ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा। जैसे ही दोस्तों आप तीसरे ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके से स्क्रीन दिखाई देगी। पहला ऑप्शन दोस्तों आपका इनेबल होगा, फिर दोस्तों तीसरा ऑप्शन है इंटरमीडिएट फीचर एलिजिबिलिटी। दोस्तों आप जैसे ही इस पर क्लिक करोगे, जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके से स्क्रीन दिखाई देगी। आप लोग देख सकते हो videos longer than 15 minutes, custom thumbnail, live streaming. फिर दोस्तों आप लोग देख सकते हो यहाँ पर दिख रहा है वेरीफाई फ़ोन नंबर। दोस्तों आपको सिंपल तरीके से वेरीफाई फ़ोन नंबर पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप वेरीफाई फ़ोन नंबर पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। आप दोस्तों जिस भी कंट्री से हो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। मेरी दोस्तों पहले से ही जो है यहाँ पर इंडिया है जो सिलेक्ट हुई है। फिर दोस्तों आपको यहाँ पर नंबर को टाइप कर देना है। दोस्तों फटाफट से नंबर को टाइप कर देते हैं। आप लोग देख सकते हो हमने यहाँ पर नंबर को टाइप कर दिया है। अब आपको गेट कोड पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप गेट कोड पर क्लिक कर दोगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक जो है ओटीपी आ जाएगा। आप लोग देख सकते हो दोस्तों ओटीपी आ गया है। अब हम इस ओटीपी को यहाँ पर टाइप कर देते हैं। दोस्तों जो ओटीपी आया हुआ था, कोड आया हुआ था सिक्स डिजिट का, वो हमने यहाँ पर डाल दिया है। डालने के बाद दोस्तों सबमिट पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही दोस्तों आप सबमिट पर क्लिक कर दोगे तो आपके सामने दोस्तों फिर से एक नया पेज दिखाई देगा। दोस्तों यहाँ पर तो थोड़ा टाइम लग रहा है तो थोड़ा हम वेट कर लेते हैं।
आप लोग देख सकते हो यहाँ पर लिखकर आ गया है phone number verified, congratulation your phone number has now be verified.